दोस्तों, आज हम डिस्कस कर रहे हैं क्लोथ्स वोकेबलरी, कपड़ों के विषय में वोकेबलरी। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आती हैं ट्राउज़र्स, जिन्हें हम पैंट्स भी कहते हैं। उसके बाद आते हैं शर्ट्स, कमीज, बुशर्ट वगैरह हम कहते हैं। उसके बाद आता है पूरा सूट, जिसको हम कोट पैंट कहते हैं। उसके बाद कोट पैंट के ऊपर और शर्ट के ऊपर लगाई जाती है टाई, टाई के बाद आती है घड़ी, वॉच हम इसको कहते हैं। स्वेटर, जो हम गर्म स्वेटर डालते हैं कपड़ों के ऊपर, स्वेटर और जंपर भी इसको कहा जाता है। लड़कियों के लिए स्कर्ट होती हैं। उसके बाद आती हैं सॉक्स, जूतों के अंदर डाली जाती हैं। उसके बाद आता है चश्मा, ग्लासेस भी हम कहते हैं, स्पेक्टेकल्स वगैरह कहते हैं। निक्कर आती हैं, जिन्हें हम इंग्लिश में शॉर्ट्स कहते हैं। शूज, जूते। उसके बाद आती हैं जीन्स, जो कि हम पैंट के तरह पहनते हैं। उसके बाद आता है स्कार्फ, जिसको दुपट्टा भी कहा जाता है, मफलर भी कहा जा सकता है। जैकेट आती हैं। उसके बाद आता है हैट, टोपी, कैप वगैरह हम इसे कई नामों से जानते हैं। ग्लव्स, जिनको दस्ताने कहा जाता है। उसके बाद आती है कंप्लीट लड़कियों की, महिलाओं की ड्रेस। उसके बाद आता है कोट। कोट के बाद आती है बेल्ट, जिसको हम हिंदी में पेटी भी कहा कहते हैं। उसके बाद आता है पजामा। पजामा आप जानते ही हैं, पजामा को इंग्लिश में भी पजामा ही कहा जाता है और हिंदी में भी पजामा ही कहा जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से आज हमने क्लोथ्स के विषय में, कपड़ों के विषय में कुछ वोकेबलरी के विषय में डिस्कस किया। उम्मीद है आपको इसका लाभ अवश्य होगा।